सिंगम अगेन तो जहांकी है असली बवाले फैल्म आना भी बाकी है वाई एरेफ स्पाई उनिवर्स वालों को कौपी करेंगे रोहिशेटी अब रोहिद बॉलिवुड की हसनाओं को लेकर के कौप उनिवर्स बुर्नाने वाले हैं जिसकी तयारी शुरू कर दी गई है तो आ रोहिशेटी की कौप उनिवर्स बॉलिवुड की सबसे बड़ी सिनेमाई उनिवर्स में से एक है इस उनिवर्स की आने वाले फैल्म है सिंग हम अगेन आजे देवगिन रनवीर सींग और अक्षे कुमार इस फैल्म के सबसे बड़े हाइलाइट है जहां अब तक इस उनिवर्स में दिपिका पादुकौन की एंट्री हुई है वो लेडी सिंगन के रोल में दिखाई देंगी वहीं करीना कपूर खान भी फैल्म में एक मजबूत रोल करती हुई नसरवाएंगी वहीं अब रोहिश शेटी ने कह दिवा है कि वो विमेन पावर के साथ कॉप फैल्म में बनाएंगे दोरसल YRF स्पाई उनिवर्स वालों ने पहली फीमेल स्पाई फैल्म का ओफिशल एलान किया है इस कॉंसेप्ट के बाद रोहिश शेटी ने भी महिला कॉप उनिवर्स बनाएंग का एलान कर दिया है हाला कि कुछ वक्त पहले ही रोहिश शेटी ने कहा था कि वो दिपिका पादुकोन के लेडी सिंगम किरदार को फिल्म सिंगम अगेन के साथ खत्में नहीं करेंगे इस पर वो अलेक से फैल्म बनाने की प्लानिंग कर रहे हैं निउस एटीन शोशा के साथ बात चीत करते हुए रोहिश शेटी ने बिताया कि वो एक औल वुमिन कॉप यूनिमर्स पर काम कर रहे हैं क्योंकि ये थोड़ा आसान और सेफ है हाला कि सिंगम अगेन की टीम सब कुछ असली रखने पर फोकस कर रही है हम पुराने जबानी के लोग हैं मेरे लिए हाथ से हाथ का मुकाबला हमेशा रियल रहेगा यहां तक कि जब आप मेरी अगले फैल्म यानिकी सिंगम अगेन देखेंगे तो हाथ से हाथ का मुकाबला होगा और हाँ इसमें बहुत सारा सीजी भी है कुल मिलाकर रोहिशेटी अब सिंगम अगेन के बाद से एक औल वुमन कॉप यूनिवर्स लेगर आएंगे हाला कि इसकी तैयारी कब से स्टॉइट होगी इसको बनाया कब से जाएगा यह फैल्म फ्लोर पर कब से ओएगी और इसमें कौन-कौन से फीमेल स्टॉर कास्ट होगी यह बाग साफ नहीं हो पाया है Bollywood की लेटेस्ट न्यूस, गॉसिप, फिल्म रिव्यूस, सॉंग रिव्यूस के लेट, सब्सक्राइब करे हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलीवूद को And yes, don't forget to press the bell icon ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई इंफोमेशन आप बिलकुल भी मिसना कर पाएं